दोस्तों, हम सभी के ग्रुप में कोई ना कोई ज़रूर होता है जो हमेशा नए नए फ़ोन व कपड़े खरीदता रहता है और हमेशा हम सभी के बीच सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनाए रहता है और हो सकता है आप भी उसी पर्सन में से हो जो कि हमेशा यूनिक gadget की तलाश में रहते हैं और हमेशा भीड़ से अलग दिखने पर यकीन करते हैं। सो ऐसे में फ़िलहाल मोस्ट कॉमन और एडवांस gadget यूज़ कर रहे हैं वो है आपका मोबाइल। तो सबसे पहले उसे ही चेंज करने की ज़रूरत है। सो आप अपने इस नॉर्मल फ़ोन की जगह Special Edition Phone यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपको औरों से अलग रखने के साथ साथ बाकी से स्पेशल फील भी करवाएगा। तो आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसे ही यूनिक और Special Edition Phone देखने वाले हैं जिसे आपने बहुत रेयर केसेस में देखा होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले नंबर पर है i Phone x Tesla. दोस्तों, टेस्ला और आईफोन दोनों बहुत जानी मानी कंपनीज है। एप्पल स्मार्टफोन की फील्ड में और Tesla electric vehicle. So KVL ने इन दोनों ही कंपनियों को मर्ज कर अलग ही फ़ोन क्रिएट कर दिया, क्योंकि इस फ़ोन को चार्ज करने के लिए आपको किसी विद्युत नहीं बल्कि सनलाइट की ज़रूरत होगी, क्योंकि इसके बैक में सोलर पैनल लगे हुए हैं। यह लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में बदल देता है। और रही बात इसे टाइम में चार्ज करने की, तो मोबाइल को जस्ट किसी लैंप के नीचे रख देने भर से ही चार्ज हो जाएगा और वैसे भी इलेक्ट्रिक से आप इसे चार्ज भी कर सकते हैं। ये लिमिटेड एडिशन है, काफ़ी ज़्यादा महंगा भी, पर पर्सनली देखा जाए तो यह लग्जरी तो है, पर इसका लुक्स कुछ खास नहीं लगा। ऊपर से ये फ़ोन काफ़ी मोटा भी है, जबकि फ़ोन जितना ज़्यादा पतला हो उतना ज़्यादा अच्छा लगता है, पर टेस्ला के दीवाने इस फ़ोन को ख़रीद ही लेंगे। दूसरे नंबर पर है Zenphone 630। यह फ़ोन बजट सेगमेंट में कुछ खास नहीं जमता। खैर, सारी कंपनी अपनी लिमिटेड एडिशन निकाल रही है, तो Zenphone पीछे कैसे रह सकता था। सो, इसने भी Zenphone का एक लिमिटेड एडिशन रिलीज़ की, जो कि मैट ब्लैक डिज़ाइन में बनाया गया था। साथ ही इसमें किसी तरह के सेल्फी कैमरे की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि इसके बैक कैमरा ही फ्लिप होकर आपके लिए सेल्फी कैमरे की तरह काम करता है। इसकी फ्रंट साइड पर किसी भी तरह की नोक देखने को नहीं मिलता, सो किसी भी तरह की वीडियो को देखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। फुल स्क्रीन शो होगी। इसके अलावा इसमें 5000 एम एच की बैटरी आपको मिल जाती है। इसमें स्नैपड्रैगन 855 प्रोसेसर भी आपको देखने को मिल जाता है और, और भी कई सारे अच्छे अच्छे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तीसरे नंबर पर है Oppo Reno Barcelona edition. दोस्तों, लैम्बोर्गिनी के एवेंटाडोर जैसे ही पार्टनरशिप बार्सिलोना फुटबॉल क्लब से भी है। सो उस एग्रीमेंट को 3 और साल के लिए और न्यू करने के लिए यह बार्सिलोना एडिशन लॉन्च किया। इसमें आपको किसी भी तरह का कैमरा बम्पर देखने को नहीं मिलेगा और ना ही इसमें फ्रंट कैमरा, क्योंकि इसमें कैमरा अपर साइड से ओपन होता है। इसके अलावा स्नैपड्रैगन 865 प्रोसेसर, ओमेलेट स्क्रीन और भी कई सारे फीचर्स आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे।
चौथे नंबर पर है Oppo Find X2 Lamborghini. So जब भी हमारे सामने किसी लग्जरी या स्पोर्ट कार की बात आती है तब हमारे मन में सबसे पहले जो नाम आता है वो है लैम्बोर्गिनी का। और अगर आप भी लैम्बोर्गिनी के फ़ैन हैं तो आप इसके एवेंटाडोर एसवी को तो बहुत अच्छे से जानते होंगे। लैम्बोर्गिनी के इस मॉडल से इंस्पायर होकर डिज़ाइन किया गया इस स्मार्टफोन को। साथ ही इसे और भी रियलिस्टिक लुक देने के लिए custom Lamborghini super sport car theme को भी यूज़ किया गया है, जो कि आपके यूज़र एक्सपीरियंस को और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। पाँचवें नंबर पर है One Plus McLaren. दोस्तों वन प्लस एक ऐसा ब्रांड है जिसके फ़ोन लॉन्च होते ही आउट ऑफ स्टॉक हो जाते हैं। वहाँ जहाँ तक बात इसके हाइप क्रिएट करने की, तो जितनी हाइप क्रिएट कंपनी वाले नहीं करने की कोशिश नहीं करते उससे ज़्यादा तो पब्लिक क्रिएट कर देती है। और इसकी हाइप तो इतनी थी कि सारी यूनिट लगभग 60 सेकंड में बिक गई थी। ये आउट ऑफ स्टॉक हो चुका था। खैर बात करें one plus seventy pro McLaren edition की, तो इस गुड लुकिंग फ़ोन के केस को बनाने में कार्बन फाइबर और एल्केंट्रा मटेरियल का यूज़ किया गया है। ये वही मटेरियल है जिसमें मैकलेरन कार की स्टीयरिंग व्हील को बनाया हुआ है, जिसके कि इसे होल्ड करने पर बिल्कुल ऐसा फील होता है कि जैसे आपने मैकलेरन कार का स्टीयरिंग व्हील होल्ड कर रखा हो। ऐसा कंपनी कहती है, क्योंकि मैंने तो फ़ोन पकड़ा ही नहीं। इसमें आपको किसी भी तरह का कैमरा बम्प देखने को नहीं मिलता। इसमें भी top of the line use किया गया है। पर इस फ़ोन का एक्स्ट्रा पीस अब आपको परचेज करने को नहीं मिलेगा, क्योंकि कंपनी यह फ़ोन बनाना बंद कर दिया है। छठे नंबर पर है Huawei Porsche phone. दोस्तों बात करें Huawei के इस फ़ोन की, तो पोर्चे से प्रभावित होकर बनाया गया है। दोस्तों मोस्ट ऑफ द phones में जो बैक होते हैं वो प्लास्टिक ग्लास मेटल के होते हैं, लेकिन इस फ़ोन में बैक बनाने के लिए इसमें हैंड क्राफ्टेड लेदर मटेरियल का यूज़ किया गया है। सो, इसे होल्ड करने पर एक्स्ट्रा सॉफ्टनेस को फील कर पाओगे। और बात करें इसके लुक्स की, तो लिमिटेड एडिशन और अलग-अलग रेड और ब्लैक वेरिएंट में यह आता है। सातवें नंबर पर है Samsung Thom edition. दोस्तों वैसे तो सैमसंग जेड फ्लिप खुद ही एक बहुत बड़ा और जाना माना नाम है, पर इसके बाद भी सैमसंग ने थॉम ब्राउनी, जो कि एक फैशन डिज़ाइनर है, उसके साथ मिलकर डिज़ाइन किया है एक लिमिटेड एडिशन, जिसकी इन्होंने सिर्फ और सिर्फ 5000 ही पीसेस बनाए थे। इसमें स्मार्टफोन के अलावा और भी कई सारे एक्सेसरीज जैसे ईयरबड्स, केबल, कवर, वॉच जैसी चीज़ भी इसमें शामिल है, जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा कूल लगता है। इसका दूसरा कॉन्सेप्ट ये भी हो सकता है कि इसके कस्टमर इसके इस एक्सेसरीज को यूज़ करें। पर आपको एक बात बता दूं, यह फ़ोन काफ़ी महंगा है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया यह लिमिटेड एडिशन है, तो फिलहाल यह आउट ऑफ स्टॉक है। तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो पर।